Good morning students, welcome to Scholars Public School Jaora. Here is Hemant. So हम लोग अभी तक हमारे चैप्टर जो कि जिसका नाम है कंपोनेंट्स ऑफ फूड हम पढ़ रहे थे। अभी तक हमने न्यूट्रिएंट एंड उनका रोल जो हमारी बॉडी में और जो फूड हमारी डेली लाइफ में यूज़ होता है उसके बारे में हमने अच्छे से पढ़ लिया था। साथ ही साथ हमने कल के लेक्चर में बैलेंस डाइट के बारे में अच्छे से डिटेल में पढ़ा था कि क्यों इम्पोर्टेंट है। सो, आज हम बैलेंस डाइट के एक अगर बैलेंस डाइट नहीं मिल पाती है या आप बोल सकते हैं कि फूड की प्रॉपरली हमें न्यूट्रिशन नहीं मिल पाता है, तब ऐसी कौन सी कंडीशन बनती है जिन्हें हम डिजीज़ बोलते हैं। सो Deficiency Diseases मतलब जिनकी कमी की वजह से कोई बीमारी हो। सो, शुरू करते हैं आज का लेक्चर, ठीक है। सो, अभी तक हम लोग बहुत अच्छे से बहुत सारी चीज़ें जान चुके हैं, जैसे फैट्स के बारे में हम जान चुके हैं, प्रोटीन्स के बारे में अभी तक जान चुके हैं। सो, आज का हम आगे बढ़ते हुए हम आज पढ़ने जा रहे हैं Deficiency Diseases. सो देखिए, most dietary deficiency disease are caused by lack of protein, vitamin and minerals, ठीक है। सो यहाँ पर क्या बताया जा रहा है कि डाइटरी Deficiency Diseases, अब ऐसी बीमारियाँ या ऐस, ऐसे रोग जो कि किसकी वजह से हो रहे हैं, खाने की कमी की वजह से। मान लीजिए किसी को प्रॉपरली फूड नहीं मिल पा रहा है, ऐसी कंडीशन में जो डिजीज़ पर अगर आएंगे हमारी बॉडी में उन्हें हम क्या बोलेंगे, डाइटरी Deficiency Diseases. सो किसकी वजह से होते हैं ये, lack of protein, vitamin and minerals की वजह से, ठीक है। So these disease cannot be transmitted from one person to another person. Deficiency diseases can be present, preserved by taking balanced diet, ठीक। सो एक कंडीशन यहाँ पर ये हमें समझ में आ रही है कि ये जो डिजीज़ है ये एक पर्सन से दूसरे पर्सन में ट्रांसमिट नहीं हो सकती। जैसे अभी जो बीमारी हमारे आसपास चल रही है, ये बीमारी क्या वजह से कि एक दूसरे को छूने से या फिर हम बोल रहे हैं इन्फेक्शन की वजह से हो रही है। बट जो ये Deficiency Diseases ये ऐसी नहीं होती हैं जो कि किसी को one person to another person deliver हो पाए। सो आगे की बात जिसमें कि अगर इन Deficiency Diseases को हमको ख़त्म करना है तो ओनली आप बैलेंस डाइट लेकर, प्रॉपरली न्यूट्रिशन लेकर आप इन डिजीज़ेस को सही कर सकते हैं, ठीक है। सो अब कौन-कौन सी बीमारियां होती है ये हम समझेंगे। सो आज हम पढ़ेंगे डेफिशिएंसी ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स और डेफिशिएंसी ऑफ प्रोटीन, ठीक है। सो पहले पढ़ें, carbohydrates are main source of energy in our diet, हमने पढ़ चुके हैं अच्छे से। Lack of carbohydrates in diet result in lack of energy and strength in our body. अब देखिए कार्बोहाइड्रेट्स को ही अगर इंसान अगर कम अपनी बॉडी में इन्हें इनटेक करेगा, सो ऐसी कंडीशन में क्या होगा कि उसकी बॉडी में एनर्जी नहीं रह पाएगी। सो एनर्जी जैसे बहुत सारे लोग लो फील करते हैं, क्या बीमारियां आ जाती है लोगों के अंदर जिनकी बॉडी में स्ट्रेंथ नहीं रह पाती है, जो हम नॉर्मली हम जिसे बोलते हैं चक्कर आ जाना, ऐसी कंडीशंस जो हमारी बॉडी के अंदर होती है तो वो किसकी वजह से हो रही हैं, कार्बोहाइड्रेट्स की वजह से। सो हम कार्बोहाइड्रेट रिच फूड अगर हम कंज्यूम करना चालू कर देंगे तो ऐसी कंडीशन में ये जो डेफिशिएंसी ऑफ कार्बोहाइड्रेट से जो बीमारियां पैदा होती हैं इन्हें हम रोक सकते हैं। Second, deficiency of protein. So ये बड़ा थोड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। Growing childrens need more protein in their child. जैसे आपकी जो एज है, आप ग्रो कर रहे हैं, आप बड़े हो रहे हैं, सो ऐसी कंडीशन में आपकी बॉडी को प्रोटीन की बहुत ज़्यादा नीड है। So deficiency of protein leads to disease of kwashiorkor. क्या बोलेंगे इसको आप? क्वाशिकोर, ठीक है। थोड़ा प्रोनाउंसिएशन पहली बार में आपको थोड़ा परेशानी होगी, बट बार बार करेंगे तो ईजीली आपको समझ में आ जाएगी। So kwashiorkor, another disease called marasmus, क्या नाम देंगे इसको? Marasmus is caused by deficiency of both protein and carbohydrate, ठीक है। सो ये एक लिस्ट है हमारे आगे जो कि हमारे लिए हेल्पफुल रहेगी। क्यों? क्योंकि हमें पता लगेगा कि किस वजह से बीमारी है, कौन सी बीमारी हो गई, साथ ही साथ उसके सिम्टम्स और आप उसको ठीक करने के लिए आपके फूड सोर्स। सो पहला है हमारे आगे प्रोटीन। तो यहाँ पर देखिए आए क्वाशिकोर, ठीक है। तो क्वाशिकोर में कौन से क्या होता है, सिम्टम क्या है? लार्ज पॉट लाइक बेली। देखिए यहाँ एक बच्चा दिख रहा है आपको, थोड़ा सा जूम करते हैं हम इसको। सो आप देखिए बच्चे का थोड़ा सा पेट अलग टाइप से ही बाहर निकल रहा है, ठीक है। स्टंट ग्रोथ, जो कि ग्रोथ उसकी रुक जाती है, बच्चा हेल्दी नहीं रह पाता है। Swelling of face and limbs, swelling of face उसका चेहरा बच्चे का, साथ ही साथ उसके हाथ जो कि हैं वो सूज जाते हैं, क्या हो जाएंगे? सूज जाएंगे। मेंटल रिटार्डेशन, बच्चे का मेंटल रिटार्डेशन मतलब बहुत सारी बार बच्चे का मेंटल हेल्थ ठीक नहीं रह पाती, साथ ही साथ उसे डायरिया भी हो सकता है, ठीक है। तो डायरियो जो कि एक साइंटिफिक नेम है, सो ये कंडीशन किसकी वजह से होती है? प्रोटीन के डेफिशिएंसी की वजह से। अब इस बीमारी को ठीक कैसे किया जाए? सो आप simply pulses, milk, eggs, fish and meat के थ्रू, ठीक है। सो ये जो प्रोटीन रिच फूड होते हैं, आप देखिए आपको प्रोटीन की कमी हुई, आप प्रोटीन रिच फूड लेंगे और इजीली आप उसे फुलफिल कर पाएंगे, ठीक है। साथ ही साथ अब प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट की वजह से कौन सी बीमारी होती है? सो मैरास्मस, ऐसी कंडीशन जो कि थिन बॉडी, थिन बॉडी मतलब पतली बॉडी, ठीक है। थिन और थिक दो वर्ड होते हैं, थिक मतलब होता है थोड़ा सा मोटा, थिन मतलब होता है थोड़ा सा पतला। स्लो बॉडी ग्रोथ, बॉडी बहुत स्लो ग्रो करती है, जैसे हम अगर हम इसे और अगर नॉर्मल भाषा में बोल रहे तो कुपोषण जिसे बोलते हैं, आप समझेंगे इसको, ठीक है। Lack of energy, weak legs and mental retardation. देखिए अगर एक बहुत बड़े एक साइंटिस्ट हैं जिन्होंने बात बोली थी एक बार कि a healthy mind stays in a healthy body. So उन्होंने ऐसा बताया था कि जो एक अच्छा दिमाग है वो एक अच्छी बॉडी में रह सकता है। तो सेम कंडीशन यहाँ पर है कि किसी की अगर बॉडी अच्छी नहीं होगी तो उसका माइंड अच्छा वर्क कैसे करेगा। सो इन्हीं चीज़ों के लिए हम बेसिक सा अगर कोई भी हमें सजेस्ट करता है तो हम क्या देखते हैं कि सबसे फर्स्ट बैलेंस डाइट, साथ ही साथ रेगुलर एक्सरसाइज, ठीक है। रेगुलर एक्सरसाइज करने से हमारी मेंटल हेल्थ भी अच्छी रहती है और बैलेंस डाइट बहुत बड़ा एक रोल अपने अदा करती है। सो अब फूड सोर्सेस क्या हैं? अगर आपके मैरास्मस अगर बीमारी हो जाती है तो राइस हो गए, ब्रेड हो गया, बटर हो गया, pulses, milk, eggs, fish, meat. तो देखिए राइस, ब्रेड, बटर ये तो कार्बोहाइड्रेट्स के सोर्स हो गए। Pulses, milk, eggs, fish, meat ये काय के सोर्स हो गए? प्रोटीन के सोर्सेस हो गए। सो आई होप आपको इतनी बात समझ में आई होगी कि डेफिशिएंसी की जो फूड की डेफिशिएंसी है उनकी वजह से हमें कौन कौन सी बीमारियां हो रही है। सो आगे की बात हम हमारे अगले लेक्चर में करेंगे जो कि हमारा इस चैप्टर का लास्ट लेक्चर होगा। सो तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए और घर पे सेफ रहिए। God bless you all.